वी विश यो बड़ी हापी हो ली हम आज इस वीडियो में महाराशा का फ्रेविट क्यूजिन जो की है पुरुन पोली और अम्ती बनाना सिखाने वाले हैं चलो आप सीखते हैं कैसे बनाना है पुरुन पोली और अम्ती पहले हम पुरुन पोली से स्टार्ट करेंगे चना दाल को अच्छे से दो लेना है हमने देर ग्लास चना दाल में दो ग्लास पानी दाला है फिर उसको ग्यास पर रख दीजे बॉल होने के लिए 10-15 मिनिट तक चना दाल को बॉल होने देना स्पून लेकर थोड़ा चना बहार निकाल के उसे देख ले स्मैश करके अगर अच्छे से पका है तो ठीक है अगर पका नहीं है तो फिल से गैस पर चड़ाए और उसे बॉल होने दे थोड़ी देर के बाद निकाल लेना और फिर उसको चान लो और यह जो पानी बचा है इसस को हम कुकर में शिफ्ट करेंगे इसमें ओल डालने की कोई जरूत है नहीं डिरेकली चना कुकर में डाल देना अब हम इसमें एक लाश शकर दालेंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और वो जो गुर्धा वो भी दालेंगे युँ में लिलाइची लिया था उसको अच्छे से समाश कलेंगे इसमें हम तोड़ा शुगर आड करेंगे क्यूंकि अपने आप समाश आड़ा नहीं इस लिए शुगर से ज्यादा बेटर होगा इसलिए ट्वड़ा से पाउदर को कूकर में डाल देंगे इसको आछी से सि और द्यान रखेगा यह दीमी आज पर पकना चाहिए ने तो यह जल जाएगा देखो आच्छे से गाड़ा होने के बाद गास बन कर दीजे इसे 2-3 मिनिट तक साइड में रख दीजे थंडा होने के लिए फिर उसे मिक्सर में दाल के उसे पीस लीजे अच्छा सा अच्छा सा इसे ही फ्रिज में रख दीजे 10 मिनिट तक ताकि वह गाड़ा हो सके फिर हम चपाती इजीली बेल सके हमने से अभी फ्रिजल से निकाल लिया देखो गाड़ा हो गया है आसानी से इसे बेल सकते हैं आटा को थोड़ा बेल लीजे और हम पूरण अब इसमें भरेंगे देखे इस तरह से हमें करना है अराम से करिएगा अगर आप फोर्स टाइम कर रहे हैं तो और हमने जो पूरण पूरी का मिक्षर बनाया है वह थोड़ा साइड में दो स्पूंस रखेगा ताकि वह आम्टी में हम थोड़ा दाल सके बहुत अच्छा टेस्ट आएगा डू ट्राइट आउट यहां हम थोड़ा आटा का पावडर छिड़क रहे है ताकि यह जो हमने बनाया है दो वह चिपके ना नीचे लोली बेल लीजे यह बहुत आसान है दिखने में हाड लगता है बड़ रस्मी यह बहुत आसान है बनाने में हमारा बेलना समाप्त हो गया हम थोड़ा पान के ओपर ओल छिड़केंगा अगर आपको घी पसंदे तो गी दाल येगा और थोड़ा ओईल या घी चपाती को भी लगाना और फिर उसको पान के ओपर रखती चाए पुरुन पोली को दीमी आज पर पकाना ज्यादा आज पर पकाना मत फिर वो जल जाएगा हमारा पुरुन पोली है आप्सलिशी रेडी है ये खाने के लिए तयार है खाने से पहले ना चपाती के अंदर थोड़ा घी दाल दीजिए बहुत ज्यादा टेस्टी लगेगा खाते ताइम हमारा पुरुन पोली रेडी है अब चोलो अब अम्ती बनाएंगे अगर आपको चाना दाल का पानी है वह फेकना मत देख अब इमली आयर करा एक बांच मिनेत तक उसको अच्छे से ऐसे कर लीजिए ताकि जो इमली का खटा पन है वह उसके अदर उतर जा जाए हमने पाच्छे मिर्चियों को मिक्सर से निकाल कर ले लिया है और हमने थोड़ा चना भी ब यह हो गई तैयारी अम्टी की अब चलो अब आक्चल में अम्टी बनाएंगे एक पांड में थोड़ा ओईल डार कर उसे गरम होने देंगे फिर उसके बाद हम उसमें जीरा राई डालेंगे जीरा राई गरम होने के बाद हम उसमें कड़ी पता आड़ करेंगे ध्यान से करेगा ठीक है कड़ी पता थोड़ा क्रिस्पी होने के बाद हम इसमें मिर्ची का पेस दालेंगे आराम से करेगा ठीक है अब इसमें हम थोड़ा चना दाल का पानी और इंगली का पानी जो हमने बनाया था वो आड़ कर लेंगे अब इसमें 1-2 तीस्पून हल्दी, 2 तीस्पून सॉल्ट, स्वाद अनुसा दाल लीजे अफकॉर्ण चार पाच हिलाईची के कवर्स जो हमने बचा के रखे थे वो उपर से डाल दीजे मैंने आपको बोला था ना की पूरन का बैटर बचा के रख लीजे पूरन का बैटर हम इसमें 5-6 स्पून्स दालेंगे, अगर आपको ज्यादा स्वीट चाहिए तो ज्यादा दालिएगा, अगर आपको स्वीट पसंद नहीं है ज्यादा थो थोड़े स्पून्स दालीजे, 2 स्पून्स काला मसाला या अड़ करे थे हम पहले आर का न भूल गे तो इसले अभी करे अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेना आए घिक है जो हमने पूरन का पैटर दाला था ना उस बैटर को अच्छे से तोड़ देना है वह अच्छे से इस मिक्षर में मिक्स हो जाए ठीक है हमारा ओलमोस्ट रयडी है आमती थोड़ा सा बस पतने दीजे एक पाथ छे मिने तक पकने दीजे धीमे आज पर देखो हमारा अम्टिया पूरा रेडी है यह हमारा फोर्स वीडियो ता अगर आपको अच्छा लगा तो प्लीज दू लाइक और सब्सक्राइब वांस अगेन है वेरी हापी हो